प्रिय विद्यार्थियों, बीए द्वितीय वर्ष प्रथम प्रश्न के अंतर्गत आज चर्चा का विषय है गुण के भेदों का स्वरूप। जैसा कि हम पिछले क्लास में, पिछले लेक्चर में सुन चुके हैं, गुण और पर्याय युक्त पदार्थ को द्रव्य कहते हैं। गुण पर्याय युक्त पदार्थ या गुण पर्यायवत द्रव्यम, गुण पर्याय के आश्रय को द्रव्य कहते हैं। आज हम देखेंगे गुण किसे कहते हैं और पर्याय किसे कहते हैं। आज हमारे चर्चा का विषय रहेगा गुण। जैसा कि हम कल बताए थे, गुण के दो भेद हैं, सामान्य गुण और विशेष गुण। सामान्य गुण सभी द्रव्यों में सामान्य रूप में पाया जाता है, किंतु विशेष गुण सभी द्रव्यों में समान रूप में पाया नहीं जाता। सभी द्रव्यों के अलग अलग विशेष गुण हैं। कुछ द्रव्यों के मौलिक गुण हैं, ये सब विशेष गुण के अंतर्गत ही आते हैं। सामान्य गुण के छह भेद हैं, विशेष गुण के सोलह भेद हैं। सामान्य गुण के छह भेद हैं, एक एक करके हम बताएँगे। पहला सामान्य गुण है अस्तित्व। इस गुण के कारण द्रव्य का कभी नाश नहीं होता। द्रव्य त्रिकालवर्ती होता है, अतीत में था, वर्तमान में है और भविष्य में बना रहेगा। इस गुण के कारण द्रव्य नित्य होता है, अविनाशी होता है, अपरिवर्तिन अपरिवर्तनशील होता है, शाश्वत होता है, इस अस्तित्व गुण के कारण। दूसरा सामान्य गुण है वस्तुत्व। अर्थ क्रियाकारित्वम वस्तुत्वम। द्रव्य कोई ना कोई क्रिया करता है। इस वस्तुत्व गुण के कारण ही अर्थ क्रियाकारित्वम ये वस्तुत्व गुण पर ही आधारित है। तीसरा गुण है द्रव्यत्वम, द्रव्यत्व। इस गुण के कारण नई नई पर्यायों को धारण करता है द्रव्य। द्रव्य में प्रति समय बदलाव होता है, प्रति समय परिवर्तन होता है। परिवर्तन द्रव्य का भी होता है और गुण का भी होता है, यह द्रव्यत्व गुण के कारण।
चौथा गुण है प्रमेयत्व। द्रव्यों की पहचान मिलती है इस प्रमेयत्व गुण के कारण। कौन सा जीव द्रव्य है, कौन सा अजीव द्रव्य है, कौन सा धर्मास्तिकाय है, कौन सा धर्मास्तिकाय है, क्या स्वरूप है उनके, यह कौन बताता है? प्रमेयत्व गुण बताता है। पांचवा गुण है प्रदेशवत्व। द्रव्यों के संख्येय, असंख्येय और अनंत प्रदेश होते हैं। यह बोध कौन कराता है? यह प्रदेशवत्व गुण कराता है। यानी द्रव्यों में प्रदेशों का माप वाला गुण प्रदेशवत्व गुण है। प्रदेशत्व गुण प्रदेशों के परिमाप का आधार है। छठा गुण है अगुरु लघुत्व। इस गुण के कारण द्रव्य अपने स्वरूप में अवस्थित रहता है। भिन्न भिन्न अवस्थाओं में परिवर्तन के बावजूद भी द्रव्य अपने मूल स्वरूप को नहीं खोता, मूल स्वरूप को बनाए रखता है। जैसे सोना को ही ले लीजिए, सोना एक द्रव्य है, उस सोने को कभी कंगन बनाया जाता है, कभी अंगूठी बनाई जाती है, विविध प्रकार के आभूषण बनाए जाते हैं, फिर भी अनेक परिवर्तनों के बावजूद भी उसमें जो स्वर्णत्व का गुण है वह नष्ट नहीं होता, बना का बना रहता है। वह अगुरु लघुत्व गुण के कारण। विशेष गुण पर हम चर्चा करेंगे अब। जैसा कि हम बता चुके हैं कि विशेष गुण सभी द्रव्यों में सामान्य रूप में नहीं पाया जाता, अलग अलग विशेष गुण द्रव्यों में होते हैं। इसके सोलह भेद हैं। एक एक करके हम देखते हैं विशेष गुणों को कि किस द्रव्य में कौन सा विशेष गुण होता है। किसी में एक होते हैं, किसी में किसी में चार होते हैं, किसी में तीन तीन होते हैं, किसी में छह भी होते हैं विशेष गुण। लेकिन छहों द्रव्यों का एक एक विशेष गुण ऐसा होता है जो किसी द्रव्य में उसका मौलिक होता है, उसके खास होते हैं, जिससे उन द्रव्यों की पहचान होती है। जैसे गति हेतुत्व विशेष गुण ये धर्म द्रव्य का है और किसी द्रव्य में नहीं पाया जाता। स्थिति हेतुत्व गुण यह अधर्म द्रव्य का है, अधर्मास्तिकाय का है और किसी द्रव्य में यह नहीं पाया जाता। गति हेतुत्व के कारण द्रव्य जीव और पुद्गल आदि का गमन होता है। स्थिति हेतुत्व गुण के कारण जीव और पुद्गल स्थिति को प्राप्त होते हैं, रुकते हैं, ठहरते हैं। अवगाह हेतुत्व यह आकाश द्रव्य का विशेष गुण है, आकाश आश्रय देने वाला द्रव्य है। इस गुण के कारण ही आकाश द्रव्य जीव और पुद्गलों को आश्रय प्रदान करता है।
चौथा विशेष गुण है वर्तना हेतु तो ये काल द्रव्य का विशेष गुण है। परिवर्तन का सूचक काल है। पदार्थ में या द्रव्य में नयापन और पुरातनता का बोध इस काल द्रव्य के कारण ही होता है। काल जिसको सबसे छोटी इकाई समय है, परिवर्तन का सूचक है। वर्तना हेतु तो इसका विशेष गुण है। आगे जो स्पर्श रस गंध और वर्ण, ये पुद्गल के विशेष गुण है। चार विशेष गुण, स्पर्श रस गंध और वर्ण। पुद्गल के बारे में कहा गया है स्पर्श रस गंध वर्णवंत पुद्गलाह। स्पर्श रस गंध और वर्ण से जो युक्त है वह पदार्थ पुद्गल है। अगले जो चार विशेष गुण, ज्ञान दर्शन सुख और वीर्य, ये जीव द्रव्य के हैं और किसी द्रव्य में नहीं पाए जाते। जैसे स्पर्श रस गंध और वर्ण, ये पुद्गल द्रव्य के विशेष गुण हैं और किसी द्रव्य में नहीं पाए जाते, क्योंकि ये पुद्गल रूपी द्रव्य है, रूपी द्रव्य में ये पाए जाते हैं। उसी प्रकार ज्ञान दर्शन सुख सुख वीर्य, ज्ञान दर्शन सुख और वीर्य, ये जीव द्रव्य के विशेष गुण हैं। इसके साथ चेतनत्व जीव द्रव्य का खास गुण है। चेतनत्व जीव द्रव्य की पहचान है। ज्ञान दर्शन सुख और वीर जीव द्रव्य की पहचान है और किसी द्रव्य में ये नहीं पाए जाते। इसके अलावे जीव द्रव्य अमूर्त होता है। केवल जीव द्रव्य ही अमूर्त नहीं होता, पुद्गल के अतिरिक्त सभी द्रव्य अमूर्त होते हैं। धर्म द्रव्य अमूर्त है, अधर्म द्रव्य अमूर्त है, आकाश द्रव्य अमूर्त है, काल द्रव्य अमूर्त है। तो ज्ञान दर्शन सुख और वीर्य के अतिरिक्त जो चार विशेष गुण हैं, चेतनत्व, अचेतनत्व, मूर्तत्व और अमूर्तत्व। चेतनत्व जीव द्रव्य का विशेष गुण, अचेतनत्व अजीव द्रव्य का विशेष गुण, अजीव द्रव्य में जीव के अलावे सभी द्रव्यों के विशेष गुण अचेतनत्व हैं। मूर्तत्व मात्र रूपिणः पुद्गलाः, पुद्गल द्रव्य का विशेष गुण और किसी द्रव्य में यह गुण नहीं पाया जाता। अमूर्तत्व पुद्गल द्रव्य को छोड़ करके बाकी के जो पांच द्रव्य हैं जो अरूपी हैं, उन सब में अमूर्तत्व का गुण पाया जाता है। इस प्रकार बारह और चार विशेष जो गुण हैं, विशेष विशेष गुण के में चार जो हैं, चेतनत्व, अचेतनत्व, मूर्तत्व और अमूर्तत्व को जोड़ करके सोलह विशेष गुण होते हैं। गति, स्थिति, अवगाह, वर्तना, क्रमशः धर्म, अधर्म, आकाश और काल द्रव्य के विशेष गुण, स्पर्श, रस, गंध, वर्ण ये पुद्गल द्रव्य के विशेष गुण, ज्ञान, दर्शन, सुख और वीर्य ये जीव द्रव्य के विशेष गुण, अंतिम चार विशेष गुण चेतनत्व, अमृतत्व जीव द्रव्य के, अचेतनत्व जीव के अतिरिक्त सभी द्रव्यों के, अमूर्तत्व पुद्गल द्रव्य के अलावा सभी द्रव्यों के, मूर्तत्व केवल पुद्गल द्रव्य के विशेष गुण हैं। इस प्रकार सामान्य गुण और विशेष गुण पर हमने चर्चा किया। आज की चर्चा इतना ही। कल हम देखेंगे विशेष गुण और पर्याय का स्वरूप।